गाइस दिस दे सेक्षन पॉम्प वीडियो यह वीडियो सेक्षन पॉम्प का वीडियो बनाने जा रहा हूं दोस्तों और यह है सक्षन पॉम्प और आपका यह एयर ऑपरेटिव डबल डायग्राम पॉम्प से है और जो नन मेटालिक एयर ऑपरेटिव डायग्राम पॉम्प इसको कहा जाता है और यह दोस्तों डाउन साइट का जो है इनलेट है और यह मीडिल में जो सेंटर में होता है यह एयर कनेक्टेट कनेक्शन है और यह आप साइट का जो है आउटलेट होता है इसका तो इसमें 3 पॉइंट होते हैं इनलेट, आउटलेट और एर कनेक्टेट पॉइंट और दोस्तो इसका फ्लो स्पीड बताऊँगा तो आपको पर मीटर में ये 53 गैलेंज ये फेक देता है एक मिनिट में 53 गैलेंज इसका फेकने का छेमता होता है और इसके ब्रांड आपको मिलेंगे क्वाटर, हाफ और आपका क्वाटर, क्वाटर में मिल जाएगा, हाफ में मिल जाएगा आपको और वान इंची में मिल जाएगा और इसका ब्रांड आपको मिलते हैं और इसका वीडियो के लास्ट में आपको पूरा डिटेल पीडियाप सही तुमें लास्ट में दे रहा हूं इसके वीडियो में आपको यह कहां मिलता है कौन से कंपनी में क्या क्या बेनिफिट है यह सब सारे आपको वीडियो के लास्ट म में मैं पूरा इसका पीडियाप दे रखा है देख लीजेगा और यह विप चेज है दोस्तों यहां पर इसका मतलब यह होता है कि अगर यह पाइप छिटक गया तो किसी को नुकसान नहों जाए किसी को चोट पटक नकला जाए तो अब यह दोनों स्कानेक्टेड होते हैं दोनों साइड में इसका परपस्य उता है और यह देखो कि सक्सान पंप है यहां पर नीचे से कनेक्ष्ण अलैडी हो रहा है एक जगाल लीक है यह पानी का जो है उसको हटाने के लिए इसका उपयों कर रहे हैं और जहां पर आपको इलेक्रिसी टी ब तो इसका ब्रांट दुसरा है और उसका ब्रांड दुसरा है जो नन मेटालिक वाला पॉम्प सक्षन पॉमप है वह का पेटन ब्रांड और यह मेटालिक वाला कोई दूसरा ब्रांड है इसमें आपको मैं यहां पे दिखा रहा हूँ उसके कमपनी का यह मेटालिक सक्षेन पॉम्प है और जो नन मेटालिक एर उपरेटिव डायगराम डबल डायगराम पॉम्प जो है एरो कमपनी का पेटेंड ब्रांड है तो इसके बार में ज्यादा ज्यादा जानकारी के लिए बताओं तो यह नन मेटालिक है और इसको क्या है और लूब्रिकेट्शन के जगह इसको यूज किया दाता है यहां पर हमारा यह एर्स कनेक्शन पाइप कर रखे थे यह सेक्शन पॉइंट है यहां पर से पानी को खीच के बाहर फेकने के कोशिश कर रहे हैं तो देख लिजेगा जैसे यह इसको लगाएगा इसको सीधा रखने के बज़ाए थोड़ा सा क्रॉस में रखोगे तो पानी को जल्दी पूल करेगा यह सीधा रखेगा तो क्या है नीचे बंद हो जाता है तो खिचने में थोड़ा पॉम्प को परिशानी रहेगी तो यह स्पीट की बारे में बताओं तो इसका जो है एर फोलो आप जैसे ज्यादा खोलोगे तो ज्यादा रण करेगा अजर कम खोलोगे तो लो रण करेगा जैसे यहां पर अन तक रखा यह आपका 8.12 के बार में भी यह चलता है 8.12 के बार में भी चलता है इतना फास्ट हमको नहीं चाहिए हमको स्लो चाहिए तो यह तो बहुत स्पीड हो जाता है तो आपको जैसे ही नॉर्मल करोगे तो उसको आपका एयर फोलो के रूडिस कर लेना है आपको एयर फोलो रूडिस करने के बाद यह थोड़ा नॉर्मली चलेगा नॉर्मली अपने हिसाब से खीचेगा जैसे कि यहां पर खीच रहे है यहां पर देख लीजेगा यह कहां से कहां फेक रहा है तो पर मिनिट में 53 गैलन फेकने की सहमता होता है इसका 53 गैलन फेक देता है पर मिनिट में तो यह आपका ज्यादा जानका रही कि लिए दोस्ते केमिकल इंडेस्ट्रियन और वाटर और वेस्ट वाटर इसका नार्किक प्रूमिय में इसका यह ज़ाइब आख ज़े है जोस्तों वाटर पिक्ना है व्लगेस यह चमिकल यह इंडेस्ट इम्लीन यह पानी कि तो इसका यह सारकीजिए वेस्ट आख प्टोर तो यो किया रुती तो अगर जो पर अबदला हो इंटती किया रहुती है आपको पंचर करना या आपको नमाना या बिस्तर जानकारी आपको मिलते रहेगा वीडियो को अंत्य तक देखते रहेए तो दोस्तों अभी के लिए थेंक यू देखते रहे है वीडियो को पसन आया तो लाइक सब्सक्राइब कर दिए सपोर्ट किजिए और थेंक्स फॉर माई थेंक्स फॉर वाचिंग माई वीडियो थेंक्यू वीडियो यह वीडियो सक्षन पंप का वीडियो बनाने जा रहा हूं दोस्तों और यह है सक्षन पंप और आपका यह एयर ऑपरेटिव डबल डायग्राम पॉंप से है और जो नन मेटालिक एयर ऑपरेटिव डायग्राम पॉंप भी इसको कहा जाता है और यह धोस्तों downside का जो inlet है और यह middle में जो center में होता है यह air connected connection है और यह off side का जो है outlet होता है इसका तो इसमें 3 point होते हैं inlet, outlet और air connected points और दोस्तों इसका फ्लो स्पीड बताऊगा तो आपको पर मीटर में फिप्टी थिरी गैलेंट्स ये फेक देता है एक मिनिट में फिप्टी थिरी गैलेंज इसका फेकने का छेमता होता है और इसके ब्रांड्स आपको मिलेंगे quarter half और आपका quarter quarter में मिल जाएगा half में मिल जाएगा आपको और one inch में मिल जाएगा और इसका वीडियो के लास्ट में मैं आपको पूरा डीटेल पीडियाप सही तुमें लास्ट में दे रहा हूं इसके वीडियो में आपको यह कहां मिलता है कौन से कंपनी में क्या क्या बेनिफिट है यह सब सारे आपको वीडियो के लास्ट में मिलेगा और वह भी मैंने इंक में मैं पूरा इसका पीडियाप दे रखा है देख लीजेगा और यह विप चेज है दोस्तों यहां पर इसका मतलब यह होता है कि अगर यह पाइप छिटक गया तो किसी को नुक्सान हो जाए किसी को चोट पटक नकला जाए तो अब यह दोनों साइड में इसका परफिस यह होता है और यह देखो कि यह सक्षन पंप है यहां पर निचे से कनेक्षन अल्लेडी हो रिख है एक जगर लिक है लिक का पानी का जो है उसको अटाने के लिए इसका उपयोग कर रहे हैं और जहांपर आपको इलेक्रिसिटी बिना ही यह चलता पर फ्लो मोटर से आई है और ये मोटर आपको मेटालिक मोटर है और वो पोली प्रोपरलीन मोटर है जो विटाउट मेटालिक वाला था तो इसका ब्रांड दुसरा है और उसका ब्रांड दुसरा है जो नन मेटालिक वाला पॉम्प सक्षन पॉम्प है वो ए आरो का पेटेंड ब ब्रांड है इसमें आपको मैं यहाँ पर दिखा रहा हूं कि उसके उसके कंपनि का यह मेटालिक सक्षेंड पंप है और जो नन मेटालिक एर आपरेटीव डाइग्राम डबल डाइग्राम पंप जो है ए आरो कंपनी का पयरेंड ब्रांड है तो इसके बारे में ज्यादा ज्यादा जानकारी के लिए बताओं तो ये नन मेटालिक है और